हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों बार बार पूछे जाने वाले साइंस के यानी कि विज्ञान के प्रश्न देखेंगे दोस्तों। RPF SI, RPF constable, SSC GD, MTS, railway, UP police सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। सभी एग्जाम में बार बार रिपीट किए जाने वाले जो आपके विज्ञान के प्रश्न हैं, साइंस के प्रश्न हैं, उसका सेट नंबर दो हम देख रहे हैं। ठीक है, सेट वन मैं बना चुका हूं। तो देखिए दोस्तों, इसको आपको एक क्विज की तरह लेना है और आंसर करते रहना है। ठीक है, टॉप क्वेश्चंस मैंने लिए हैं, जो क्वेश्चन यहाँ पे हम गलती कर जाते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला नंबर क्वेश्चन आ चुका है। जिन लोगों को क्वेश्चन आएगा वो कमेंट बॉक्स में आंसर बताते रहेंगे और मैं भी इसका सही आंसर बताता रहूंगा कुछ देर में। ठीक है, तो सबसे पहला नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों, खगोलीय एकक है, कौन सा है जो कि एक खगोलीय एकक है? बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? एबीसीडी में से आंसर कीजिए दोस्तों, मैं बताऊंगा इसका सही आंसर क्या होगा। तो देखिए दोस्तों, इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए, सूर्य के केंद्र से पृथ्वी के केंद्र तक की मध्य की दूरी जो है वो आपका खगोलीय एकक है। इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, दूसरा नंबर प्रश्न। देखिए दोस्तों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है यहां पर आपको बताना है पृथ्वी की आयु ज्ञात की जा सकती है। पृथ्वी की आयु कैसे ज्ञात की जा सकती है? बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? मतलब कि कैसे हम पृथ्वी की आयु ज्ञात कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? दोस्तों यूरेनियम काल निर्धारण के द्वारा हम पृथ्वी की आयु पता लगा सकते हैं। ए इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरा नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों, रेडियो एक्टिव आणविक परिवर्तन में किस प्रकार की तरंगे किरणें उत्पन्न होती हैं? रेडियो एक्टिव आणविक सॉरी परिवर्तन में किस प्रकार की तरंगे किरणें उत्पन्न होती हैं? बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या होगा इसका? तो रेडियो एक्टिव आणविक परिवर्तन में जो अवरक्त किरणें जो हैं या तरंगे उत्पन्न होती हैं, ए इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है। परमाणु की प्रभावी त्रिज्या कितना होता है, कितनी होती है? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी, दस के पावर माइनस दस मीटर। बी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, लाउड स्पीकर में ऊर्जा परिवर्तन होता है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों, ऑप्शन देखते ही आप बता सकते हैं। लाउड स्पीकर में ऊर्जा का परिवर्तन मतलब किस से किस में होता है वो आपको बताना है। बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा?
देखिए दोस्तों, लाउड स्पीकर में आप जानते ही हैं कि जो विद्युत ऊर्जा है उससे ध्वनि ऊर्जा में और ध्वनि ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में, यानी कि सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, पत्थरों एवं खनिजों में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? पत्थरों और खनिजों में सबसे ज्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है सर्वाधिक मात्रा में? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। सिलिकॉन पाया जाता है दोस्तों। इसका जो सही आंसर हो जाएगा ए, सिलिकॉन जो है वो पाया जाता है पत्थरों एवं खनिजों में। दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, सात नंबर। सात नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों, बहुलक बार बार पूछा जाता है, प्राकृतिक रबड़ का बहुलक है कौन सा है? प्राकृतिक रबड़ का बहुलक, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। दोस्तों जो बहुलक होता है प्राकृतिक रबड़ का वो होता है आइसोप्रीन, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जानवरों की हड्डियों एवं दांतों में विद्यमान मुख्य रासायनिक पदार्थ। जानवरों मतलब जीवों की बात कर रही है, मतलब हम लोग में भी, मनुष्य में भी, हमारे जो मतलब जो भी जीव हैं, मतलब जानवर हैं, जंतु जो हैं, इनके हड्डियों और दांतों में जो विद्यमान, जो विद्यमान जो रासायनिक पदार्थ है वो कौन सा है, मतलब किससे बना होता है? जल्दी से बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। बहुत ही आसान है। देखिए दोस्तों, जो हड्डियों में पाया जाता है वो पाया जाता है कैल्शियम और फास्फोरस, तो कैल्शियम फास्फेट इसका सही आंसर हो जाएगा, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, कृत्रिम डिटर्जेंट है, मतलब कृत्रिम डिटर्जेंट जो होता है वो क्या होता है? सही आंसर बताइए, इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। कृत्रिम जो डिटर्जेंट होता है वो होता है चक्रीय एवं अचक्रीय सल्फोनिक अम्ल एवं सोडियम लवण का मिश्रण। चक्रीय एवं अचक्रीय सल्फोनिक अम्ल के सोडियम लवण का मिश्रण होता है। डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट और लास्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, ग्रे मैटर में होता है, ग्रे मैटर में क्या होता है आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए। देखिए दोस्तों, ग्रे मैटर में जो होता है वो होता है न्यूरोग्लिया, न्यूरोग्लिया होता है। डी इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन था दोस्तों, जिन लोगों को क्वेश्चंस आ रहे थे वो बताएंगे कि 10 क्वेश्चन में से उनके कितने सारे क्वेश्चन सही हुए हैं।
साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में आप ये भी बताइएगा दोस्तों कि आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा। आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा वीडियो, हमारे प्रयास आपको पसंद आया होगा। तो अधिक से अधिक वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। साथ ही साथ अगर आपने Dekho Sikho Study इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड का बटन है सब्सक्राइब और बगल में एक बेल आइकन है दोस्तों, Dekho Sikho Study को जो जो सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।